हेलो फ्रेंज तो आज के वीडियो में देखेंगे कि जो हमारा सास है उसे हम सब्लैम के साथ कैसे हाइलाइट करवाते हैं ठीक है तो जो कलर हाइलाइट है वह मैं आपको आज समझाने जा रहा हूं ठीक है तो यहां पर मारे पास जो फोल्डर है उस दोनों फोल्डर को यहां पर हमें अब कंपाल करवाना पड़े गया तो मैं आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि जब जब आप सास को सुरू करते हैं तब आपको यह दोनों फोल्डर को कंपाल करवाना पड़े गया तो य यहाँ पर command a, sas, minus, watch और दोनों हमारा जो folder है उसके name ठीक है यहाँ पर यह सुरू हो जुगा है ठीक है अब मैं यहाँ पर मेरे coding पर जाता हूं तो आप color combination को मैं बता रहा था color combination क्या है तो जब आप देख रहे हैं तो यह pink प्यारा यह green प्यारा है ठीक है तो यह है color combination है तो यहाँ पर यह css के format में भी है टेकिन color combination नहीं आ रहा है यहाँ पर देख सकते है plain text है लिखा हुआ है ठीक है यहाँ पर लिखा है plain text तो sas के साथ color combination यानि कि यह जो sublamp है यह sas को अपने आप आप automatically support नहीं करता है तो यहाँ पर हमें install package करवाना पड़ेगा जो highlight का है उसे हम color highlight बोलते है तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है Ctrl Shift P तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है Ctrl Shift P तो आपके सामने यह open हो जाएगा अगर आपको यहाँ से भी ऊपन करना है प्रेफरेंस और यहाँ पेकेज कंट्रोल तब है आपके सामने यह open हो जाएगा जब आप Package Control पर जाना है आपको पहले प्रेफरंस और उसके बाद आपको लिखना है पेकेज कंट्रोल ठीक है तो यहाँ पे आपके सामने यह आ गए अब आपको यहाँ पे लिखना है इंस्टोल जब आप इंस्टोल लिखेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आजएगे इंस्टोल पेकेज जब इंस्टोल पेकेज पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने और दूसरा एक window भी अब open हो जाएगा ठीक है तो यह open हो गया है तब आपको यहाँ पर highlight के लिए सास की package install करोनी है तो यहाँ पर आपको लिखना है सास जब आप सास कर यहाँ पर लिखोगे तो यहाँ पर आपके सामने यह आजाएगा दूसरा और sublime text 3 package 4 highlight both slash and scss syntax तो यहाँ पर आपको इस से click करना है तो यहाँ पर आपको install होता हुआ नजर आएगा ठीक है तो यहाँ पर आप उसने message दे दिया है कि यहाँ यह भी इस डॉल अब हो चुका है जब इंस्टोल होई चुका है पो इस पैल को क्लिक करना है और यहां पर लिखा हुआ जाएंगा कर तो सास पर आपको cycling अपर कर वाना है और जो आपकी फाइल सही हाम पर आपको एंटर लगा देना है ठीक है तो यहां पर इनार हो गया है hydro में तो इस वीडियो में मैंने आपकोAY हैज सब्लैम के सजेशन वो क्यों नहीं आ रहा है जैसे कि यह style CSS में आ रहा है तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ अगर दूसरी property मान लो background तो यह suggestion आ रहा है वह suggestion आपको वहाँ पर नहीं मिल रहा है तो क्यों नहीं मिला है आप वहीं सोच रहे है क्योंकि जो इस फाइल में support कौन कर रहा है css support है क्योंकि जब यहाँ पर css में कर देता हूँ मान लो यहाँ पर मैं css कर देता हूँ तो यहाँ पर background का जो था वह suggestion भी आपको मिल जाएगा ठीक है तो इसमें यहाँ पर यह variable का है वह white हो गया ठीक है तो कोई बात नहीं है आपको जैसे याद रहे वह आप कर सकते हो यहाँ अगर आप css में रख रहे हो अब यहाँ पर type तो यहाँ पर आपको suggestion भी मिल और यहाँ पर अगर आप sas कर लेते हो तो यहाँ पर आपको sas भी मिल जाएगा sas पर आपको color combination full मिलेगा तो आपको property की proper name और उसकी value याद होने चाहिए ठीक है तो अगली वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए take care bye friends